Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello friends, स्वागत है आपका Indian education power में। आज हम सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के रचनाओं को याद करेंगे। सबसे पहले इनका एक संक्षिप्त जीवन परिचय देखेंगे। इनका जन्म बंगाल के मेदिनीपुर जिला में 21 फरवरी अठारह सौ छियानवे ईस्वी में हुआ था। इनके पिताजी का नाम पंडित राम सहाय और इनकी पत्नी का नाम मनोहरा देवी था। इनकी मृत्यु 15 अक्टूबर 1961 ईस्वी में प्रयाग में हुई।
अब हम निराला जी के उपन्यास को एक ट्रिक से याद करेंगे। ट्रिक में लिखा गया है, अप्सरा निरुपमा अलका का चमेली प्रभावती ढंग से तोड़ी। इस काले करनामे पर इंदुलेखा ने चोटी पकड़कर कुल्ली भाट से बिल्लेसुर तक घसीटी। बस इसी ट्रिक में ही हमें इनके प्रमुख और सभी उपन्यासों को याद कर लेंगे। याद करने के लिए हमें बस इस ट्रिक का प्रयोग करना है और याद रखना है इस ट्रिक को। चलिए देखते हैं कि कैसे इस ट्रिक का प्रयोग करके निराला जी के सभी उपन्यासों को याद कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक पेड़ है जो अलका का चमेली है, यानी चमेली तो है लेकिन अलका का है, और उस पर से जो है एक निरुपमा नाम की अप्सरा जो है उस पर से एक चमेली तोड़ लेती है। इस काले करनामे के लिए इंदुलेखा ने उसकी चोटी पकड़कर कुल्ली भाट से बिल्लेसुर घसीट देती है। जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं कि निरुपमा का जो है चोटी पकड़ी हुई है इंदुलेखा ने। तो हम लोग इस ट्रिक से याद रखेंगे। अप्सरा से इनकी पहली उपन्यास अप्सरा, दूसरा इनका उपन्यास हो जाएगा निरुपमा, तीसरा अलका, चौथा चमेली, पांचवा प्रभावती, छठवां कारनामे, सातवां इंदुलेखा और इनका जो है आठवां चोटी की पकड़, चोटी पकड़ कर से हो जाएगा चोटी की पकड़, और इनका नौवां जो है कुल्ली भाट, कुल्ली भाट, और इनका दसवां उपन्यास बिल्लेसुर बकरिहा हो जाएगा, बिल्लेसुर से हो जाएगा बिल्लेसुर बकरिहा। तो दोस्तों आपने देखा कि कैसे निराला जी के उपन्यासों को एक बहुत ही सरल ट्रिक द्वारा याद रखा जा सकता है। निराला जी के द्वारा रचित उनके काव्यों को हम लोग एक ट्रिक से याद रखेंगे।
Please don't forget to subscribe. Please like the video.
जैसा कि देख सकते हैं लिखा गया है, तुलसीदास की अनामिका ने परिमल का सांध्य काल में अपार गीत गाते हुए Kukurmutta और बेला के नए पत्ते से अर्चना आराधना की।
Please don't forget to subscribe. Please like the video.
यहाँ पर एक ट्रिक भी है और यहाँ पर नीचे देख सकते हैं एक चित्र भी दिया गया है जिसमें तुलसीदास की अनामिका है और वह जो है परिमल की अर्चना आराधना कर रही है।
Please don't forget to subscribe. Please like the video.
किससे अर्चना आराधना कर रही है देख सकते हैं, Kukurmutta और बेला के नए पत्ते से।
Please don't forget to subscribe. Please like the video.
और जो है इसमें जो है गीत गाते हुए कर रही है। हम लोग जानते हैं कि जब किसी की पूजा करते हैं तो उसे मंत्र द्वारा मंत्र कर पढ़ते हुए लोग पूजा करते हैं किसी देवी देवता की।
Please don't forget to subscribe. Please like the video.
तो यह जो है अनामिका परिमल की पूजा कर रही है, अर्चना कर रही है और गीत गाते हुए कर रही है।
Please don't forget to subscribe. Please like the video.
तो इस ट्रिक के अनुसार तुलसीदास से इनका पहला काव्य संग्रह तुलसीदास, दूसरा अनामिका, तीसरा परिमल, चौथा जो है सांध्यकाल।
Please don't forget to subscribe. Please like the video.
सांध्यकाल से हो जाएगा सांध्य काकली।
Please don't forget to subscribe.
सांध्यकाल से क्या हो जाएगा? सांध्य काकली।
Please like the video.
और जो है इनका अगला काव्य संग्रह अपार से अपरा याद रखेंगे। अपार से क्या याद रखेंगे?
Please don't forget to subscribe.
अपरा। और जिसमें देख सकते हैं गीत गाते हुए, तो इसमें गीत गाते हुए दो बार ग आ रहा है, तो गीत गाते से याद रखेंगे गीतिका और गीत कुंजिका।
Please like the video. Please don't forget to subscribe.
इनकी दो रचनाएं याद रखेंगे, गीतिका और गीत कुंजिका।
Please like the video.
और इनकी ट्रिक के अनुसार जो होगा अगला इनका काव्य संग्रह हो जाएगा Kukurmutta, बेला, नए पत्ते, अर्चना और आराधना।
Please don't forget to subscribe. Please like the video.
तो आपने देखा कि सिर्फ दो लाइन के ट्रिक से हमने इनके बारह काव्य संग्रह को याद कर लिए हैं।
Please don't forget to subscribe. Please like the video.
निराला जी के कहानी को याद करने के लिए इस ट्रिक का प्रयोग करेंगे। ट्रिक में लिखा गया है, सकुल की बीबी और लीला देवी की सखी ने चतुरी chamar को पीटा। यहाँ पर जो है देख सकते हैं दो महिलाएं हैं, एक जो है सकुल की बीबी है और दूसरा जो है लीला देवी की सखी है, और दोनों क्या कर रही हैं, चतुरी chamar को पीट रही हैं। तो जो यहाँ जो है इस ट्रिक से याद रखेंगे निराला जी के कहानियों को जो है लिखा गया है। सकुल की बीबी इनकी पहली कहानी हो जाएगी, दूसरी कहानी लीला, तीसरी देवी, चौथी सखी, और इनकी अगली कहानी जो हो जाएगी चतुरी chamar हो जाएगा।